अच्छा ये बताइएगा कि कितना दिनों से ये गर्म पानी गिरता है चापाकल?
इसका कोई अंत है सर? कब से है ये इसका क्या सर?
गहराई में जाने पर टेम्परेचर बढ़ जाता है।
बढ़िया। कैसा लगता है?
पूरा गर्म है।
गर्म है ना? तो ये आप ही का घर है?
हाँ पिंटू कुमार नाम हुआ।
क्या नाम हुआ हुआ? पिंटू कुमार नाम हुआ। अच्छा ये बताइए गर्मी में कैसे नहाते होंगे इतना गर्म पानी से?
गर्मी में कोई बर्तन में मतलब पानी रख कर एक दो घंटे के बाद ठंडा होता है तब नहाते हैं।
अच्छा। कुआं से जो पानी निकालते हैं वो गर्मी निकलता है।
एकदम धन जेठ बैसाख में तो लेबे न देब सिर पर।
नहीं लेवल देता है ना?
अभी तो कुछ कम।
अच्छा ये दादी बताइए कि कैसे आप लोग नहाते होंगे कैसे पानी पीते होंगे?
वैसी नहा भर के चूरू चूरू से।
नमस्कार मैं हूं गुलशन कुमार और आप देख रहे हैं magadh times. अभी हम एक ऐसे गांव में मौजूद हूं जो प्रकृति के गोद में बैठा एक सुंदर सा गांव है जिसका नाम मोहरा है। जी हाँ, प्रकृति से लबालब भरा ये गांव है। आप देख सकते हैं मेरे पीछे पीछे पहाड़ी है, एक ही पहाड़ी, लगातार पहाड़ी के बीच में ये बसा जो है हम दिखाना चाहेंगे अपने, अपने कैमरा से कि ल- तो कह सकते हैं कि प्रकृति के गर्भ स्थल में बैठे हुए ये गांव है मोहरा। और यहाँ और यहाँ का इतिहास जो है बहुत ही गर्म पानी, भारत में पहला एक ऐसा गांव है जो हर एक घर में गर्म पानी मिलेगा। यहाँ के लोग ठंडे पानी पीने के लिए तरसते हैं। वही दिखाना चाहते हैं। यही वो चबक्का चापाकल है जिसमें लगभग 60 डिग्री सेल्सियस तापमान का पानी मिलता है। और देख सकते हैं, आपको वीडियो के माध्यम से दिखाएंगे। water बने रहेंगे। अरे water water तो देख सकते हैं। छुइए दादा,
हम तो यही गाँव में
इस इस चापाकल का खासियत है, इस चापाकल का खासियत है कि लगातार जब चलाते रहेंगे, 10-5 मिनट तक चलाएंगे तो फिर आप हाथ भी नहीं रख पाएंगे, क्योंकि इतना आ, गर्म हो जाता है, इसका तापमान इतना हीट हो जाता है कि कहना नहीं है। तो देख सकते हैं शुरू शुरू जब पानी जब जमा हुआ रहता है तो ठंडा रहता है, लेकिन जैसे ही ज्यों ही चलाते हैं तो कहीं न कहीं क्या इसका डालो बाबू, कैसा लगता है, कैसा लगता है?
पूरा गर्म है।
गर्म है ना? तो क्या राज है यहाँ का, क्या साइंटिफिक रीजन है, ये आपको यहाँ के लोगों से रूबरू कराएंगे। क्या नाम होगा सर?
हमारा डब्लू कुमार।
डब्लू कुमार। अच्छा ये बताइएगा कि कितना दिनों से ये गर्म पानी गिरता है चापाकल?
इसका कोई अंत है सर? कब से है ये इसका क्या सर? उन लोग मधेश आदमी से पूछिए नहीं तो मान चलिए जब से धरती तब से गर्म इसका कोई कोई अथी नहीं है।
तब से है ना?
हाँ जब से लोग
तब
पत्रकार गांव के नाम नहीं बताया। क्या
धरती जो ये बसा हुआ है जो जमा हुआ है ये कब से है ये लोग हम लोग जानकारी नहीं है पूर्वजे से है।
हम्म सोशल मीडिया जब से भारत में आया तो सोशल मीडिया का अभी दौर है। पत्रकार लोग ये सब ढूंढ ढूंढ के खबर दिखाते हैं और चूंकि ये वास्तविकता सच्चाई खबर है, लेकिन सोशल मीडिया वाले पत्रकार को हम कहना चाहेंगे कि आप जो गांव दिखाते हैं तो धरातल तक दिखाएं, और गांव का नाम बताना चाहिए, लेकिन वीडियो के माध्यम से गांव का नाम नहीं बोलते हैं।
और गांव का नाम क्या है?
कैसा लगा देखकर, आपको कैसा लगा?
नहीं बोलते हैं। खराब तो लगबे किया है ही है भाई हकीकत बात है और उसमें नाम क्यों नहीं हाँ सही बात सही बात।
है ना? जब सच्चाई दिखा रहे हैं, सत्य खबर दिखा रहे हैं, तो फिर गांव को क्यों छुपा लेते हैं, है
क्यों छुपाते हैं सही।
पूरब है कि पश्चिम है कहाँ जाएगा?
ना?
सही बात सही बात सही बात।
तो कहीं न कहीं राजनीति है, कहीं न कहीं कुछ स्वार्थी है।
हाँ।
ना पहुंच जाए।
पत्रकार और आ, कोई ऐसा खबर दिखाने वाले नहीं वहां पहुंच जाए,
हम्म।
सही बात।
क्योंकि व्यूज का जमाना है।
मैं चर्चा में अकेला
लेकिन व्यूज पर
है ही है ही।
बना रहा हूँ।
नहीं, चूंकि ये हमारा जो है प्रकृति के दिया हुआ वरदान है, है ना?
वरदान है बात सही कर है ही है प्रति प्राकृति का दिया हुआ वरदान है ही है।
इसको इसको और फोकस करना चाहिए, यहाँ दिखाना चाहिए, चूंकि यहाँ के लोग को और सरकार के द्वारा प्रोत्साहित किया जाए और इसको सौंदर्यीकरण करना चाहिए, है ना?
सही बात।
तो कुछ लोग युवा साथी हैं, स्नान कर लेते हैं इतना गर्म पानी में।
हाँ बिल्कुल कर लेते हैं।
कितना डिग्री तापमान लमसम रहता है?
सैंतीस अड़तीस।
सैंतीस अड़तीस।
हाँ।
कोई कह रहे थे 60डिग्रीसेंसिलियस तापमान रहता है।
ना उतना नहीं है।
नहीं,
कोई कोई कल का है।
ना ना है है
है ना?
हाँ।
कोई कोई कल का है,
है।
जब मतलब गहराई में जाने पर टेम्परेचर बढ़ जाता है।
अभी इसमें जो है सो।
हाँ गहराई पर जाने के बाद ज़्यादा
बढ़ जाता है, है ना?
हम्म।
बढ़ जाता है।
टेम्परेचर बढ़ रहा है जितना गहराई जा रहा है ना
हाँ।
तो क्या कहना चाहेंगे अब, चूंकि सौंदर्यीकरण होना चाहिए ऐसे जगह प्रखंड के,
बिल्कुल।
मोहड़ा प्रखंड।
अतरी थाना के मोहड़ा प्रखंड।
है ना? अतरा थाना थाना के मोहरा प्रखंड के मोहरा गांव में, है ना?
हाँ हाँ मोहड़ा प्रखंड के मोहड़ा गाँव।
ये मोहरा बताइए मोहरा है ये।
मोहरा, हाँ बिल्कुल मोहरा, मोहरा जो है, जो मोहरा ही है, है ना?
अतरी थाना मोहड़ा प्रखंड।
राज है, है ना?
हम्म।
तो और दूसरा चापाकल बने रहेंगे, दूसरे चापाकल पर हैं और देख सकते हैं कि यहाँ की सच्चाई क्या है। ग्राउंड रिपोर्ट आपको दिखा रहे हैं वीडियो के माध्यम से। चलाएंगे थोड़ा बहन जी, चलाएंगे, देखिए तो देख सकते हैं हम इसका क्या स्थिति है, गर्म पानी है कि ठंडा पानी है। तो अरे बाप रे बाप, ये भी गर्म है, है ना?
गर्म पानी है सर।
बाप रे, हाँ गर्म है, ये भी, ये भी गर्म है।
और सही गरम है।
अच्छा ये बताइए कि गर्म, थोड़ा सा रुकिए ना, बोलिए, पूछेंगे थोड़ा सा आपसे।
हाँ बोल बोले।
आप लोग जब यहाँ स्नान कर लेते हैं गर्मी में ही,
हाँ बोले।
हाँ
अच्छा।
अच्छा, तो बोलने में शर्माते हैं।
हाँ।
आ, क्या नाम? तो ये आप ही का घर है, क्या नाम हुआ?
हाँ पिंटू कुमार नाम हुआ।
पिंटू कुमार नाम हुआ। अच्छा ये बताइए गर्मी में कैसे नहाते होंगे इतना गर्म पानी से?
गर्मी में कोई बर्तन में मतलब पानी रख कर एक दो घंटे के बाद ठंडा होता है तब नहाते हैं।
अच्छा, ठंडा होता है तब।
हम्म।
ठंडा में तो बहुत मस्त लगता होगा, ठंडा में तो लगता होगा कि गीजर का ही पानी है, है ना?
ठंडा में तो मस्त लगता है हाँ। हाँ हाँ।
उससे भी अधिक माने टेम्परेचर वाला है, है ना?
हम्म, हाँ सर।
लग रहा है कि कहीं न कहीं भगवान का हम भाई ये परिवार हैं, है ना?
हम्म ठंडा में तो सही लगता है। हाँ।
तो अच्छा वगैरह को कैसे स्नान करते होंगे पीने उने में तो?
जानवर वगैरह पी लेते हैं गर्म पानी।
हाँ
जो बाहरी जानवर आता है वो धीरे धीरे इसका आके फिर पीना शुरू कर लेते हैं।
हाँ, लेकिन यहाँ जो जानवर रहता है वो पी लेता है, तो कह सकते हैं माने रहते रहते जो है ना हैबिट बन जाता है, है ना?
हाँ पी लेता है पानी। हैबिट बन जाता है। हाँ हाँ।
तो फिर उसके बाद लोग पीने लगते हैं।
पीने लगते हैं।
हाँ, तो अगला बने रहेंगे, अगला हम दिखाएंगे कुआं।
हाँ।
अभी हम उसी गांव में मौजूद हैं, जिस गांव का पानी गर्म है। और चापाकल, चापाकल का पहले हम दिखाए, ये कुआं है और ये प्रकृति का दिया हुआ समझिए वरदान है। देख सकते हैं छोटा सा कुआं, ये बचपन का याद दिलाता है। बचपन में हर एक गांव में, हम लोग का भी गांव में एक कुआं रहता रहा करता था और जिसमें स्नान करते थे, पानी भरते थे। ये डोरी, ये बाल्टी, और देखते देख सकते हैं कि लमसम दिखाएंगे कैमरा के माध्यम से कि लम, लमसम दो हाथ का भी रस्सी नहीं लगेगा, इतना नज़दीक में पानी है, खींचने भी नहीं लगता है। अभी खींचे हैं, ये भी पानी गर्म है, ये भी गर्म है, लेकिन चापाकल की तरह गर्म नहीं है।
थोड़ा हवा लगता है इसमें।
हाँ, इसलिए चूंकि हवा लगता है, हवा लगने के कारण जो है पानी कुछ ठंडा होता है, नहीं तो कुआं का भी गर्म है। और लेयर यदि नीचा जाएंगे तो वही गर्म रहेगा ना, है ना।
इस पर मैंने मोटर चला देंगे ना तो फिर पानी वही हो जाएगा।
हाँ, मतलब इसमें मोटर चलाएंगे तो फिर उतने गर्मी हो जाएगा।
लेकिन तो हाँ उतने होगा सर।
हाँ
लेकिन यह है कि थोड़ा हवा लगते रहता है इसमें ना तो ऊपर वाला पानी जो है ठंडा हो जाता है।
हाँ हाँ, अच्छा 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 अच्छा।
कुआं कुआं का यही अथी है समझ ना।
मेरे साथ में दादी हैं, इनसे जानने का प्रयास करेंगे। बुजुर्ग हैं, चूंकि इनका उम्र काफ़ी अधिक है, ज़्यादा है, तो इनसे जानने, चूंकि ज़्यादा देखे होंगे। अच्छा, ये दादी बताएंगे ये कुआं कब से है?
वो हम नहीं जानियो बाबू, पुरखन के पहले से कुइयाँ पुरखन बाबा राज के।
अच्छा, तो ये बताइए दादी कि ये कुआं से जो पानी निकालते हैं वो गर्मी निकलता है?
एकदम धन जेठ बैसाख में तो लेबे न देब सिर पर।
नहीं लेवल देता है ना।
अभी तो कुछ कम
अच्छा, ये दादी बताइए कि कैसे आप लोग नहाते होंगे, कैसे पानी पीते होंगे?
वैसी नहा भर के चूरू चूरू से डाबा में चाहे डोर पर
अच्छा, लगता होगा नहीं कि मेरे गांव में भी ठंडा पानी रहता पीने के लिए?
जने तने।
नहीं लगता होगा मन में कि मेरे गांव में भी ठंडा पानी आता है।
हाँ तो पानी रखा मनी घैला में बल्टा में डाबा में नाद में ठंडा हाँ हाँ ठंडे करके।
हाँ, ठंडा करके तब पीते हैं, है ना?
अब अलग बलग में है।
अच्छा, सरकार के द्वारा पानी टंकी के द्वारा कुछ नहीं मिलता है? नल जल नहीं आया है?
कुछ नहीं कुछ नहीं हमने के साथ। सा कुछ साधन है बाबू देखो।
कुछ नहीं है। देख सकते हैं, ये कह सकते हैं प्रकृति के तो दिया हुआ ये वरदान गांव है, लेकिन सरकार जो है आ, इस पर ध्यान नहीं दे रही है। सरकार सरकार के संज्ञान में एक गांव नहीं है, बिछड़ा हुआ गांव है, सरकार से दूर गांव है। चूंकि यहाँ जल नल भी पानी नहीं, देखिए ये बाल्टी में लेकर आते हैं। क्या नाम हुआ? अच्छा, ये गर्म पानी है ठंडा पानी है?
पानी तो ठंडा है बाकी पानी पीते हैं तो बहुत ख़राब लगता है।
अच्छा, ये कहाँ पानी कहाँ से ला रहे हैं?
इसीलिए पानी दूसरा ठामा से लाते हैं।
ओ, रखा हुआ स्टॉक रखते हैं, है ना?
हाँ।
गर्मी में पीने के लिए।
हाँ, तो देख सकते हैं कि गर्मी दूसरे जगह स्टॉक रखे हुए हैं, वहां से लाते हैं तो पीते हैं।
हाँ।
और चापाकल दिखाएंगे थोड़ा सा। बना लीजिए।